नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सबट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर फीमर के बारे में। ये भी हिप फ्रैक्चर है, लेकिन पहले एनाटॉमी समझ लेते हैं। तो अपर पार्ट फीमर जो होता है उसमें हेड होता है, नेक होता है और शाफ्ट होता है, और ऊपर ग्रेटर ट्रोकेंटर होता है और नीचे लेसर ट्रोकेंटर होता है। तो पिछले एपिसोड्स में हमने ट्रोकेंटर के बीच के फ्रैक्चर स्टडी किए थे। अभी जो लेसर ट्रोकेंटर के नीचे 5 सेंटीमीटर टू 7 सेंटीमीटर एरिया है, ये कॉर्टिकल बोन होती है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। ऊपर कैंसलस बोन होती है मेटाफिसिस पे, नीचे कॉर्टिकल बोन होते हैं। तो इस एरिया के फ्रैक्चर सबट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर्स बोलते हैं। इसमें एक्चुअली हीलिंग थोड़ा ज़्यादा समय लेता है इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर से, और ये रिडक्शन पे निर्भर है। तो normal neck shaft angle humans में 135 डिग्री होता है। इंडियंस में ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोमलेशिया की वजह से इवेंचुअली जैसे लोग एज करते हैं, काफ़ी लोगों में ये एंगल हमें 130 डिग्री मिलता है। तो ये आप एक्सरे में नॉर्मल हिप में मेजर कर सकते हो क्या एंगल है, और इससे थोड़ा 2-4 डिग्री ज़्यादा ही रखते हैं हम रिडक्शन के टाइम, ताकि वो कोलैप्स नहीं होए वारस में। तो ये फ्रैक्चर क्यों डिफिकल्ट फ्रैक्चर है? ये फ्रैक्चर जहां से होता है उसके ऊपर से स्ट्रॉन्ग मसल्स अटैच होती है हिप में। तो जब ये बोन टूटती है तो मसल्स फ्रैक्चर को फ्लेक्स करती है आइलोसोआस मसल की वजह से, एबडक्ट करती है ग्लूटियस मसल्स की वजह से, और एक्सटर्नल रोटेट करती है फ्रैगमेंट को एक्सटर्नल रोटेटर्स की वजह से। तो डिफॉर्मिटी फ्रैगमेंट की होती है flexion, abduction and external rotation. तो ये फ्रैक्चर भी जनरली फ्रैक्चर टेबल पे किया जाता है ट्रैक्शन के साथ, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो बनाना पोजीशन देते हैं और दूसरी टांग को अलग रखते हैं ताकि स्क्रीनिंग के टाइम एपी और लैटरल व्यू के टाइम सियाम जो बड़ी मशीन है वो आराम से घूम सके। तो पेशेंट्स जिनकी थाई जाड़ी है या ओबीस पेशेंट्स है, इनको लैटरल पोजीशन में नेल करना चाहिए, क्योंकि लैटरल पोजीशन में क्या एडवांटेज है, एक तो आपका हिप फ्रैगमेंट ऊपर का फ्लेक्स्ड है, एक्सटर्नली रोटेटेड है, तो हम टांग को उस पोजीशन में करके रिडक्शन इजीली अचीव कर सकते हैं, और इमेजिंग भी थोड़ा इजी होता है compare to fracture table in patients में खास करके।
तो ये पेशेंट्स में भी हम ट्राई करते हैं क्लोज्ड रिडक्शन का, पर कभी-कभी क्लोज्ड रिडक्शंस आती है, ज़्यादा करके नहीं आती क्लोज्ड रिडक्शन। जैसे कि मैंने बताया, ये मसल फोर्सेस फ्रैक्चर को काफ़ी डिफॉर्म कर देते हैं। तो कई तरीके हैं क्लोज्ड रिडक्शन ट्राई करने के। एक तो क्लोज्ड मीन्स है, जैसे आप ट्रैक्शन दो, फिर एक आप शान पिन नेक में डालो और वो पिन से फ्रैगमेंट को रिड्यूस करो। साथ में आप एक आर्टरी फोर्सेप्स या क्लैंप डाल सकते हो आगे जो फ्रैक्चर को पकड़ ले। और अगर फ्रैक्चर ज़्यादा फ्लेक्स्ड है तो बॉल पिन डाल सकते हैं जिससे हम पुश कर सकते हैं डाउन, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। कभी-कभी फ्रैक्चर को मिनी ओपन करके रिड्यूस करना पड़ता है, और अगर रिडक्शन डिफिकल्ट है तो हम सर्कलाज वायर्स डाल सकते हैं या तो क्लैंप से पकड़ सकते हैं उसको। इसमें भी रिडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर में। जैसे मैंने बताया, reduction is the main key. तो थोड़ा सा हम गौर करते हैं नेल के एंट्री पॉइंट पे, क्योंकि नेल प्रेफर्ड इम्प्लांट है बायोमैकेनिकल फोर्सेस के जैसे, जैसे कि आप ये डायग्राम में देख सकते हो। लीवर आर्म या मोमेंट आर्म कम होता है तो बहुत ज़्यादा लोड लगता है नेल पे आने को, जो कि वो फेल कर सके उसको। प्लेट का लोड आर्म ज़्यादा होता है तो ये जल्दी फेल हो सकता है अगर फ्रैक्चर टाइम ले यूनियन के लिए तो। तो अगर आप फीमर को ऊपर से देखें कि जैसे मैं यहाँ बता रहा हूँ, तो इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर्स में तो हम टिप ऑफ ग्रेटर ट्रोकेंटर से भी एंट्री ले सकते हैं, लेकिन सब ट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर्स में अक्सर हमको पायरिफॉर्मिस फॉसा से जाना पड़ता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। ये डायग्राम देखिए, अगर आप लैटरल एंट्री पॉइंट करते हो तो जब आप नेल को डिस्टल फ्रैगमेंट में डालते हो तो नेक वारस में झुक जाता है और ये फ्रैक्चर के फेल होने के चांसेस ज़्यादा है, या मैल यूनाइट होगा या नॉन यूनियन होगा या इम्प्लांट टूट सकता है। तो हर एक मेथड ट्राई करना चाहिए। अगर आपकी एंट्री पॉइंट गलत है तो आपको सही रिडक्शन नहीं आएगा। Entry point is the most important step of this surgery. इस सर्जरी का एंट्री पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण स्टेप है। तो ये अगर आपका नेल चला गया अंदर अच्छी तरह तो आप प्रॉक्सिमल लॉकिंग कर सकते हो। अगर तो फ्रैक्चर स्टेबल है तो नीचे आप डायनामिक लॉक कर सकते हो। अगर फ्रैक्चर कॉम्यूनेटेड है तो आप उसको स्टैटिक लॉक करके लेटर स्टेज में डायनामाइजेशन का सोच सकते हो अगर डिलेड यूनियन में जा रहा है तो। एक और प्रकार का फ्रैक्चर होता है जिसे एटिपिकल फ्रैक्चर कहते हैं, सब ट्रोकेंट्रिक एरिया में होता है। ये उन पेशेंट्स में होता है जो ऑस्टियोपोरोसिस के लिए बायफॉस्फोनेट्स लेते हैं।
तो biphosphonate जो लेते हैं उनमें पहले तो थोड़ा प्रोड्रोमल फेज आता है, जैसे उनको थाई में पेन होगा थोड़े दिनों के लिए और फिर फ्रैक्चर हो जाता है। ये फ्रैक्चर की एनाटमी फ्रैक्चर साइट पे डिस्टॉर्टेड होती है, एंडोस्टियल बोन फॉर्मेशन होता है और ये क्लियर करना पड़ता है ग्रेजुअली, कभी-कभी ओपन रिडक्शन करके, और फिर इसे नेल या प्लेट कर सकते हैं। और इसमें बायोलॉजी थोड़ी वीक होती है, बोन ग्राफ्टिंग भी प्राइमरीली कर देते हैं अगर फ्रैक्चर कॉम्यूनेटेड हो तो। जनरली ये फ्रैक्चर्स कॉम्यूनेटेड नहीं होते, ये ट्रांसवर्स फ्रैक्चर्स होते हैं। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि ये फ्रैक्चर डिफिकल्ट है रिडक्शन के लिए, हम कभी-कभी इंटरनल रोटेशन ज़्यादा दे देते हैं, ट्रैक्शन ज़्यादा दे देते हैं। ट्रैक्शन ज़्यादा देने से पेल्विस हिल जाता है, तो पेल्विस में ट्रैक्शन अगर ज़्यादा देना है तो दूसरे साइड पे भी ट्रैक्शन देना है ताकि पेल्विस ऑब्लिकली टिल्ट ना हो, फिर रोटेशन जज करना मुश्किल हो जाता है। दूसरा, आप जैसे ये पिक्चर्स में देखेंगे, लेसर ट्रोकेंटर को अगर आप देखो तो आपको रोटेशन का अंदाज़ा आ जाता है। अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो तो मिनी ओपन इंसिशन करके परफेक्ट रिडक्शन करके सर्कलाज करिए या क्लैंप लगाइए और परफेक्ट रिडक्शन करिए और फिर जाके नेल करिए। कई पेशेंट्स हम देखते हैं मैल रोटेशन के, जैसे कि आप ये सीटी स्कैन कर सकते हो। अगर आप मैल रोटेशन सस्पेक्ट कर रहे हो तो जब पेशेंट को आप टेबल से उतारते हो तभी चेक कर लिया करो और वही एनेस्थीसिया में हम करेक्ट कर सकते हैं उसको, या तो बिफोर डिस्चार्ज एक सीटी स्कैन कर लो। तो 19% मैल रोटेशन होता है सबट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर्स में, ये बड़ा नंबर है। माइल्ड रोटेशन 2 या 3 डिग्री का चल जाता है, 10 या ज़्यादा, 10, 8, 10 डिग्री से ज़्यादा फिर प्रॉब्लम देता है गेट में। तो ये ज़रा ट्रिकी फ्रैक्चर्स होते हैं, इनमें बहुत केयर लेना चाहिए। नंबर 1 गोल है परफेक्ट रिडक्शन, जो आपको परफेक्ट एंट्री साइट से ही मिलती है। अगर बायोलॉजी कॉम्प्रोमाइज्ड है कि आपने फ्रैक्चर खोला है रिडक्शन के लिए और बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन है, तो इन फ्रैक्चर्स में आपको मीडियली या अंदर के बाजू में आइलियक क्रेस्ट से ग्राफ्ट निकाल के डाल देना चाहिए, सप्लीमेंट करना चाहिए बायोलॉजी को ताकि ये फ्रैक्चर जल्दी हील हो जाए, क्योंकि ये फ्रैक्चर्स कभी-कभी समय लेते हैं हीलिंग के लिए। अगर बायोलॉजी कॉम्प्रोमाइज्ड है तो कभी-कभी हम टेरिपैराटाइड इंजेक्शंस भी देते हैं 3 या 4 महीने के लिए, जिससे फ्रैक्चर हीलिंग थोड़ी जल्दी होती है। लेकिन ये भी कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, ये इंजेक्शन इसके लिए अभी तक एफडीए अप्रूवल नहीं मिला है, लेकिन क्लिनिकली हम देखते हैं कि फ्रैक्चर जल्दी जुड़ जाते हैं और अगर पेशेंट को कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है इस इंजेक्शन के लिए तो हम देते हैं ये इंजेक्शन। ये इंजेक्शन देने के पहले पेशेंट का serum PTH, calcium, alkaline phosphatase वगैरह चेक करना पड़ता है, रीनल फंक्शन चेक करना पड़ता है। तो ये हो गया एक डिफिकल्ट टॉपिक subtrochanteric fractures का। ये आज यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को बढ़ावा दीजिए। Thank you.